Hello everyone, this is Pranjal and you are watching Pathshala Rishikesh. तो आज हम बात कर रहे हैं UKPSC Prelims की तैयारी की। इससे पहले हम यूकेपीएससी उत्तराखंड पीसीएस के प्रीलिम्स सीसेट की प्रिपरेशन 21 दिन में कर चुके हैं और हमारा जो रिजल्ट रहा वो बहुत ही अच्छा रहा, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा। अब आ गए हैं हम लेके UKPSC CSAT की तैयारी को और आज होगा हमारा पहला दिन। तो तैयारी शुरू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो सीरीज है ये 45 डेज तक चलने वाली है। 45 डेज तक, 21 डेज जब हमने सीसेट का उत्तराखंड का चलाया तो उसमें भी बहुत सारे बच्चों ने हमसे ये कहा कि सर उन्हें बहुत लेट मालूम चला, अदरवाइज सीरीज में बहुत फायदा हो रहा है हमें। ठीक है, तो बहुत सारे बच्चे इस वजह से कि उन्होंने लेट शुरू किया, उस जहां तक हम पहुंचाना चाहते थे वहां तक नहीं पहुंच पाए, ऐसा रिस्पॉन्स भी आया। तो मेरी आप लोगों से बस एक ही गुजारिश है कि हम तो रेगुलर रहेंगे, हम तो रेगुलर हैं। और आप ये देख भी सकते हैं यूकेपीएससी का जो प्लेलिस्ट है हमारी, उसमें जाके कि 21 दिन कहा हमने और 21 दिन कंटिन्यू हमने अपने वीडियोस बच्चों के लिए लेकर आते रहे, जिससे उनके जो कॉन्सेप्ट हैं वो बहुत ज्यादा क्लियर हुए। और अब आज हम शुरुआत कर रहे हैं डे वन यूके यूपीपीएससी की। ठीक है, तो आपका रिस्पॉन्स भी अच्छा रहेगा। बस आपने एक काम करना है, जो जो चीजें मैं कहूंगा, पहली चीज मैं ये आपको जरूर बताऊंगा कि कौन सा टॉपिक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है उस टॉपिक का, वो देख लीजिए अगर आप देखना चाहते हैं। अगर आपको वो टॉपिक सही से नहीं आता है तो आप वहां पे जाके जाके जरूर देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। और पहला क्वेश्चन डे वन का ये रहा आपकी स्क्रीन पे। ये जो क्वेश्चन है वो इसी बार के यूकेपीएससी जो सीसेट हुआ है उससे उठाए हुए हैं, ताकि ये वाला जो पैटर्न है ये ना छूट जाए और यूपीपीएससी में आपका स्कोर बूस्ट हो। ठीक है, कुछ भी चीज ऐसी नहीं रहनी चाहिए, कोई भी ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं रहना चाहिए जो कि रह जाए। तो ये रहा आपका पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन जो है वो है लुप्त संख्या, inserting the missing term से, inserting the missing term, the missing term. एक चीज आपने हमेशा याद रखनी है कि इस तरह का जब भी ये टॉपिक आए, इस तरह से डिजिट्स आपके पास हो, इस तरह से नंबर्स आपके पास हो, तो आपने क्या करना है, आपने इन नंबर्स को ऑब्जर्व करना है और ये सोचना है क्या ये बीच वाला नंबर आप किसी तरह से बना सकते हो। इसी तरह से यहां पे आपके पास सिक्स, फोर और फाइव है, इनको यूज करके आपने ट्वेंटी नाइन बनाना है। एक चीज हमेशा याद रखना कि पैटर्न हो सकता है कि आपको पहली बार में दिख जाए, ठीक है, पहली बार में ना दिखे तो दो, दूसरा पैटर्न सोचो, दूसरी बार में ना दिखे तो तीसरा पैटर्न सोचो। तीन पैटर्न आपने एक बार में सोचना है और ये तीन पैटर्न सोचने के बाद आपने क्वेश्चन छोड़ देना है, आगे बढ़ जाना है। ये तरीका होता है इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। तो पहला क्वेश्चन आपके पास रहा, आपने ऑब्जर्व किया कि पांच और तीन यहां लिखे हैं, पांच और तीन का अगर प्रोडक्ट कर लो तो हो जाता है पंद्रह, और पंद्रह में अगर आप चार जोड़ ले तो आप कहेंगे उन्नीस होता है सर, उन्नीस होता है। इसी तरह से जो ये दूसरा पैटर्न है ना, इसमें भी ये लॉजिक लगना चाहिए, जो लॉजिक पहले में लगा है वही लॉजिक दूसरे में भी लगना चाहिए। आप कहेंगे छह चौकू चौबीस, चौबीस और पांच अगर आप जोड़ लें तो ट्वेंटी नाइन, उनतीस आता है। यही लॉजिक आपने यहां पे भी लगाना है, सात पंजे पैंतीस और छह, पैंतीस और छह अगर आप जोड़ेंगे तो इकतालीस होता है। इकतालीस अगर आपको ऑप्शन में मिल रहा है तो आपने जो लॉजिक सोचा था बिल्कुल सही है। कई बार ऐसा भी होगा कि पहले पे भी पैटर्न लग रहा है, दूसरे में भी लॉजिक लग रहा है, दोनों पैटर्न में लॉजिक सेम लॉजिक लग रहा है, मगर आपके चार ऑप्शंस में वो लॉजिक नहीं गिवन है। और अगर ऐसा हो तो कुछ और लॉजिक आपने सोचना है। ठीक है, तीन लॉजिक सोचने की मैं हमेशा बात करूंगा और ये 45 दिन में आपके अंदर ये वाली चीज डेवलप करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे कि आप इन्हें इस तरह से सोच पाएं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पे। कह रहा है कि निम्नलिखित में से लुप्त अक्षर पहचानिए। अगेन UKPSC का है, इस साल का ही पेपर, उसी से ये क्वेश्चन उठाया हुआ है। और देखिए आप, आपको दिख रहा है बी सी जी। और मैं एक बात हमेशा आपको कहता हूं कि Coding Decoding की जब हम बात करते हैं, Coding Decoding की जब हम बात करते हैं तो यहां से आपने अल्फाबेट्स जो हैं ए बी सी डी ई, इनकी नंबरिंग आपको याद होनी चाहिए। और नंबरिंग अगर आपको याद है तो आपको एक अलग कॉन्फिडेंस होता है। कैसा कॉन्फिडेंस होता है वो देखिए। देखो बी जो है ना वो दो होता है और सी जो होता है तीन होता है, सात होता है, बारह होता है, तेरह होता है, क्वेश्चन मार्क छोड़ देते हैं, ये सात है, आठ है और बारह है। अब आप नंबर्स के साथ सोच सकते हैं कि इन नंबर्स के साथ कुछ लॉजिक लगा रहे होंगे, वो इस लाइन में कोई लॉजिक हो सकता है, इस तरह से कोई लॉजिक हो सकता है, वो आगे लेके जा रहे होंगे। ठीक है, आपने क्या देखा? आपने देखा कि दो और बारह को अगर आप जोड़ लें, दो और बारह को जोड़ लें तो चौदह आता है, फोर्टीन आता है, और फोर्टीन का हाफ करोगे तो सात बीच में जी करके लिखा हुआ है। जी की जो नंबरिंग होती है अल्फाबेट्स में वो सेवन होती है। इसी तरह से थ्री और थर्टीन को अगर आप समझें, थ्री प्लस थर्टीन, तीन प्लस तेरह अगर जोड़ लो तो सोलह होता है, और सोलह का आधा कर लो तो आप पाएंगे कि आठ है। आपने ये सोचना है, आधा करना आपको आना चाहिए। घर में बैठे हुए कोई नंबर जाते हुए दिख रहा है, आते हुए दिख रहा है, कहीं भी दिख रहा है, उसका हाफ करना, दुगना करना, तीन गुना करना, ये आपको करना आना चाहिए। इसी तरह से यहाँ पे जो नंबर होगा क्वेश्चन मार्क की जगह, उसको जब सात में जोड़ेंगे तो 12 बन रहा है, मतलब आधा करके 12 आ रहा है, मतलब 12 का अगर आप दुगना करें तो वो हो गया 24, और वो 24 सात में से माइनस कर लोगे तो देखो आपके पास आ रहा है 17, मतलब यहाँ पे जो नंबर आएगा वो आना चाहिए 17। 17 जो होता है नंबरिंग में वो क्यू हो जाता है, क्यू हो जाता है। ये बात आपने समझनी है कि क्यू हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले। किसका है? Coding Decoding का है। अगर आपको नंबरिंग याद नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से आपने कुछ और नहीं केवल नंबरिंग्स याद करनी है और ये बहुत ज्यादा फायदेमंद होगी, ये आपने ध्यान रखना है। इसको अगर आप फॉलो कर लोगे ना तो ये क्वेश्चंस हो जाएंगे। और बहुत सारे बच्चे बहुत अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस कर रहे होते हैं। इस टाइम पे भी UKPSC का जो पेपर था उसमें बच्चों ने टफ क्वेश्चन करने की कोशिश की है, और मैं हमेशा कहता हूं कि पहले इजी क्वेश्चंस कर लो, इजी क्वेश्चन कर लोगे तो आपकी कट ऑफ तो क्लियर हो ही रही है, उसे होने से कोई रोक नहीं सकता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। नंबर्स दिए हुए हैं, आपसे कह रहा है कि भाई इसको इसको कुछ इस्तेमाल करो और छियासठ आ जाए। आपने बोला अगर जोड़ लूं तो, आपने बोला ये 40 और 15 जोड़ेंगे तो 65 होगा, दो कम है तो तिरसठ हो रहा है, ऐसा तो होता हुआ दिख नहीं रहा। आपने कहा ये 30 है, मान लो जोड़ने के हिसाब से 30 ले लो, इसे 30 और 36 को जोड़ोगे 66 होता है, मगर ये 99 हो रहा है, समझ रहे हो। 65 में से तिरसठ में कुछ दो तीन जोड़ रहे होंगे, यहां पे भी कुछ जोड़ के 99 होना चाहिए, मगर ऐसा हो नहीं रहा, ठीक है। एक लॉजिक हमने गलत करके देख लिया, तो दूसरा लॉजिक देखते हैं। हमने जैसे ही छियासठ को देखा, इन नंबर्स को यूज करके छियासठ आ रहा है, इन नंबर्स को यूज करके 99 आ रहा है। छियासठ हमसे कहता है कि मेरे पास 11 गुणा गए 6 है। फैक्टर करने आने चाहिए, गुणनखंड करने आने चाहिए, नंबर को तोड़ के ब्रेक करके देख लेना आना चाहिए। और वो कैसे आएगा? वो कर करके ही आएगा। जब आप करोगे तो वहां पहुंचोगे जहां पे आपको पहुंचना है। तो आपने देखा 11 कहां से मिल रहा है, आपने कहा 3 और 8 को अगर जोड़ लो तो आप कहेंगे 11 मिल रहा है। 1 और 5 को अगर जोड़ लो तो आप कहोगे 6 मिल रहा है, और 11 और 6 की गुणा कर लो तो 66 मिल रहा है। तो इसे कहते हैं रिवर्स इंजीनियरिंग। एक तो सीधे सीधे देखना और एक उल्टा देखना, उल्टा देखना आना चाहिए। 2 और 9 जोड़ोगे 11 आ गया, जोड़ोगे नाइन आ गया, गुणा करोगे निन्यानवे आ गया। इसी तरह से आठ और दो को अगर आप जोड़ लें तो आप कहेंगे दस, और यहाँ जोड़ोगे तो आ गया आठ। दस और आठ की गुणा कर लेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा अस्सी। ठीक है, तो नंबर पैटर्न्स पे क्वेश्चन है ये, इंसर्टिंग द मिसिंग नंबर है ना, लॉजिक आपने देखना है, इंसर्टिंग द मिसिंग टर्म करके है। इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस हैं और दिखते नहीं है एग्जाम में। क्यों? क्योंकि आदमी को आदत होती है एक बार में पैटर्न दिख जाए तो दिख जाए, नहीं दिखे तो छोड़ो और आगे बढ़ो ना। एक बार में नहीं दिख रहा दोबारा करो, दोबारा में नहीं दिख रहा तिबारा करो, तीन बार करना है फिर छोड़ना है। इससे आपके अंदर वो वाली सोच डेवलप होगी जो आपको बोलेगी कि ये तो होके रहेगा, मगर ज्यादा ज्यादा टाइम नहीं लेना है। इसका ये मतलब नहीं है कि छोड़ना ही नहीं है, छोड़ना है। अगर आपको लगता है कि क्वेश्चन नहीं हो रहा है तो छोड़ना है, मगर आसान क्वेश्चंस नहीं छोड़ देने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, कोई क्वेश्चन हमने भी स्किप कर दिया क्या? नहीं, ठीक है। देखिए क्या है, ये कह रहा है कि वर्ष 1988 में स्वतंत्रता दिवस बुधवार को मनाया गया। मतलब स्वतंत्रता दिवस, अब आप यूपीपीएससी का पेपर देने जा रहे हो तो स्वतंत्रता दिवस सबको पता है ही कि 15 अगस्त 1988 की बात कर रहा है। इस दिन बुधवार है, वेनसडे है। एक चीज हमेशा याद रखना, इतना ही कॉन्सेप्ट याद करो, जितने छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट बताऊंगा ना वो कॉन्सेप्ट वहीं याद कर लो। अगला साल जो होगा 1989 15 अगस्त, वो क्या होगा? आप कहोगे वो हो जाएगा थर्सडे, वो हो जाएगा थर्सडे। थर्सडे क्यों हो जाएगा? क्योंकि एक साल आगे बढ़ते हैं तो एक दिन एक्स्ट्रा आता है, इसलिए एक दिन आगे बढ़ा दोगे। आप बोलोगे कि सर ये 1988 तो लीप ईयर है, तो मैं आपसे कहूंगा कि 1988 लीप ईयर है तो इसमें जो एक्स्ट्रा दिन होता है वो बोलेंगे आप कहां जुड़ता है, तो आप कहेंगे 29 फेब में जुड़ता है, 29 फरवरी में जुड़ता है वो। और 29 फरवरी क्या इस ड्यूरेशन में, इस समय काल में आ रही है? तो आप कहेंगे नहीं आ रही है, इसलिए केवल एक ही दिन आगे बढ़ाएंगे, एक ही दिन आगे बढ़ाएंगे, समझ रहे हो? इसलिए आंसर हो जाएगा थर्सडे। Got it? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही बहुत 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 प्यारा क्वेश्चन है। देखो ये बड़े बड़े नंबर्स हैं, ये बड़ा नंबर है, एक छोटा नंबर है, एक बहुत एक नंबर में एक डिजिट में आ गया लॉजिक। इन दोनों नंबर्स को यूज किया और 11 लिख दिया। इसको इसको भी वही लॉजिक लगाना है जो लॉजिक यहाँ पे और यहाँ पे लग रहा है, वही लॉजिक आप यहाँ लगा दीजिए।
तो आप कहेंगे लगा देंगे सर। कैसे लगाओगे देखो, कैसे लगाओगे समझो, कैसे लगाओगे देखो। आपने कहा कि बड़े नंबर से छोटे नंबर लाना होता है तो क्या करते हो, या तो माइनस करते हो या डिवाइड करते हो। एक चीज हमेशा याद रखना, डिवाइड या माइनस। बड़े नंबर से छोटे नंबर तक जाना है, या तो माइनस करोगे या डिवाइड करोगे। तो आप कहोगे 246 को अगर 2 से डिवाइड किया तो 2 एकम 2, क्योंकि 2 से क्यों किया, क्योंकि बगल में 2 है, 2 एकम 2, 2 दूनी 4, 2 तीन 6, 1 2 3 आया, मगर बगल में 6 लिख रहे हैं। आपने बोला 1 2 3 को जोड़ेंगे, इनकी डिजिट्स को जोड़ लें तो 6 आ जाता है। लॉजिक दिख गया, आई बात समझ में। इसी तरह से 870 को 3 से डिवाइड करेंगे, 3 से डिवाइड करेंगे। वो कह रहा है कि उसका इस्तेमाल करो, समझ रहे हो। जैसे कोई आदमी जुर्म करता है तो जुर्म करता है तो वो जुर्म करने के लिए कोई ना कोई हथियार होगा उसके पास, ठीक है। कातिल है तो पिस्तौल होगी, चाकू होगा, छुरी होगी, और जब तक वो वेपन नहीं मिलता तब तक आपको साबित भी नहीं किया जा सकता कि आपने जुर्म किया है या नहीं किया है। उसी तरह से आपके लिए भी ये वेपन्स हैं। दूसरा नंबर हेल्प करेगा आपको यहां तक पहुंचने में, दूसरा नंबर हेल्प करेगा यहां तक पहुंचने में, उसको यूज करो। उसको ऐसे ही नहीं कि सीधे आप सोचो कि 11 पहुंच जाए, ठीक है। अब आपने 3 से डिवाइड किया इसे, 3 दूनी 6, 3 नब्बे 27 जोड़ा तो आपने देखा 2 प्लस 9 प्लस 0 कितना आता है, 11 आ जाता है। जोड़ करके 11 आ जा रहा है। इसके बाद आप देखेंगे 7 3 5, 5 से डिवाइड किया, 5 एकम 5, 5 दूनी 10, 5 सते 35। आपने कहा कि इनके डिजिट्स का, सॉरी मैंने शायद गड़बड़ कर दी, 4, हाँ, 5 एकम 5, 5 चौकू 20, 3 ये आ गया, तो एक सौ सैंतालीस, एक प्लस चार प्लस सात जोड़ोगे तो 12 आंसर आ जाएगा। इस तरह से ये सवाल किए जा सकते हैं। लॉजिक बहुत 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 ज्यादा प्यारे हैं। इस तरह से आपने समझ लेना है कि क्या लॉजिक लगाएं। मैं आपको क्वेश्चन के साथ साथ ये भी बताता रहूंगा कि कैसे आपने वो लॉजिक सोचने हैं। जैसे इस क्वेश्चन में बताया मैंने आपको कि बड़े नंबर से छोटे नंबर पे जाना है तो माइनस करना है, डिवाइड करना है, ये आपने नोट कर लेना है, नोट कर लेना है, दिमाग में नोट करना है, नोट्स कॉपी में नहीं बनाना है, ध्यान में कर लेना है, दिमाग में कर लेना है, तो चीजें आपको आसान लगेंगी। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगेन Coding Decoding का है, 256 को 256 को लिख रहा है you are good और इसको लिख रहा है वी आर बैड और 358 को लिख रहा है गुड एंड बैड। आपसे पूछ रहा है एंड की कूट भाषा है, एंड को क्या कोड करेंगे ये पूछ रहा है। तो आपने देखा कहीं एंड दिख रहा है आपको? आपने बोला नहीं दिख रहा। आपको दिख रहा है एक जगह एंड, ये दिख रहा है एंड, एंड ये है और कहीं और एंड है क्या? तो नहीं है। अगर कहीं और एंड नहीं है तो आप नहीं बता पाओगे, मगर आप एक चीज कर सकते हो। आपको पता है कि 3, 5 और 8 में से एक होगा, 3, 5 और 8 में से एक होगा। क्या क्या है? 3, 5 और 8 में से एक होगा। आपने यहां ऑब्जर्व किया कि 7 तो नहीं होगा, 6 भी नहीं होगा, 2 भी नहीं होगा, क्या होगा? आप कहेंगे 8 होगा। समझ रहे हो बात? इस क्वेश्चन को करने की जरूरत ही नहीं थी, इस क्वेश्चन को करने की जरूरत ही नहीं थी। और एक बात बताऊं आपको, अभी इसी साल UKPSC का CSAT में आया हुआ पेपर है, 2022 में जो पेपर हुआ है उसमें यह क्वेश्चन आया। ये लॉजिक सोच सकते थे आप, मगर नहीं सोचा होगा। चलिए इसे पूरा करके दिखाते हैं, नहीं तो आप बोलोगे कि पता नहीं कैसे कैसे कर रहे थे वो क्वेश्चन आप। देखिए देखिए क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन में आपसे कह रहा है हम्म एंड का हमने कह दिया कि क्या होगा, अभी कहा हमने, ठीक है, वो तो समझ में आ गया आपको। अब आपने देखा कि हमने कहा कि 3 5 8 होगा, मतलब हमारे हिसाब से आंसर आना चाहिए 8। अब चेक कर लेते हैं, आपने देखा कि गुड का अगर बता दिया जाए तो गुड आपने देखा यहां है गुड, इस वाली सीरीज में और इस वाली सीरीज में केवल गुड कॉमन है, तो आप देखेंगे 5 और 5 दोनों में कॉमन है, मतलब गुड के लिए क्या यूज कर रहे हैं, 5 यूज कर रहे हैं। फिर आपने देखा बैड भी कहीं है, आपने देखा ये बैड है, बैड ये है, है ना, और बैड ये है, बेड क्ले और बेड क्ले, मतलब इस वाली सीरीज और इस वाली सीरीज में अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो कुछ कॉमन दिखेगा। आपने कहा 3 कॉमन है, 3 कॉमन है, तो बेड के लिए 3 कॉमन हो गया, तो एंड के लिए क्या बच गया, तो आप कहेंगे एंड के लिए 8 बच गया। डायरेक्टली हम पहले ही कह चुके थे। क्लियर हो रही है बात, समझ में आ रहा है? चलिए Coding Decoding का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन इसी तरह से किए जाते हैं। वेन डायग्राम, वेन डायग्राम कह रहा हूं, पाई चार्ट की बात चल रही है, पाई चार्ट की बात चल रही है। एक बात हमेशा याद रखना कि पाई चार्ट में ये पूरा जो होता है वो हमेशा 100% होता है, और अगर डिग्री में कहे तो 360 डिग्री होता है। किसी दिन ये 45 दिन की Class में ये सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर करूंगा, मगर अभी केवल जो जो बातें मैं बता रहा हूं उन्हें आप सही से नोट करते चलें। पाई चार्ट गिवन है, पूरा जो होता है, पूरा सर्कल जो होता है, इन सबको अगर आप जोड़ेंगे तो 100 डिग्री के बराबर होता है, 100 परसेंट के बराबर होता है और 360 डिग्री के बराबर होता है। इतना आपने ध्यान में रखना है। आगे अगर आप देखें तो आपसे कह रहा है यदि छात्रों की कुल संख्या 3000 हो, छात्रों की कुल संख्या 3000 हो <coughs> तो भाग एक, एक्सक्यूज मी, भाग एक और भाग बी में मिलाकर छात्रों की संख्या क्या होगी? तो भाग एक अगर आप देखें 20 परसेंट, भाग बी अगर आप देखें 12 परसेंट, बीस और 12 को अगर आप जोड़ लें तो आप कहेंगे 32 परसेंट की वैल्यू बतानी है। कुल संख्या 3000 है और मैंने कहा ये पूरा सर्कल कुल कितना परसेंट होता है, तो आप कहेंगे 100 परसेंट होता है। तो आप लिखें 100 परसेंट का मान आपको कितना गिवन है, 3000 गिवन है। आपसे पूछा जा रहा है 32 परसेंट का मान कितना होगा, तो आप लिख लें x होगा, इसकी इधर इसकी इधर मल्टीप्लाई करें तो x बराबर 3000 गुणा गए बत्तीस बटे सौ, सौ से ये कट गया, बत्तीस दूनी छियानबे, तिया छियानबे, नौ सौ साठ ऐसे बच्चे हो जाएंगे जो ए और बी में मिला करके हैं। चलिए अगले सवाल की तरफ चल रहे हैं। अगला सवाल देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन में कह रहा है कि यदि किसी कूट, निश्चित कूट में बेक को ये लिखा जाता है और फायर को ये लिखा जाता है, उसी कूट में फियर को क्या लिखा जाएगा? जब भी इस तरह से आए तो आपने देखना है एफ ई ए आर, जो यहां लिखे हुए हैं उसमें क्या है, क्या एफ ई ए आर? आपने बोला हाँ है। It means कि वो डायरेक्टली कोड कर रहा है। ये आपने हमेशा देखना है कि जो वो पूछ रहा है सवाल में क्या वो आंसर में दिया हुआ है, तो आपने कहना है हाँ है दिया हुआ। तो फियर के लिए एफ आपको पता है कितना है, तो आप कहेंगे तीन होगा। तीन वाले ऑप्शन देखो, एक दो तीन सारे ही ऑप्शन है। ई के लिए देखिए कितना है, छह, एक ऑप्शन, दो ऑप्शन, केवल दो ही ऑप्शन है, ये दोनों ऑप्शन बाहर हो गए। ए के लिए देखिए, ए कहाँ है, ए के लिए है आपके पास सात, तो सात वाला यही ऑप्शन है, ये तो नहीं होगा, तो ये आंसर हो जाएगा। पूरा चेक कर लेते हैं। आर के लिए देखें तो आर के लिए आपके पास चार ये है, तो यही आंसर हो जाएगा option number D. Got it. चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल ये रहा, अंग्रेजी वर्णमाला में दाएं से इक्कीसवां अक्षर, दाएं से कह रहा है, दाएं से, ठीक है, राइट से कितना है, इक्कीसवां अक्षर, और बाएं से सोलहवें अक्षर, बाएं से एक नंबर है सोलहवीं पोजीशन पे, और एक नंबर यहां से ऐसे कह रहा है कि इक्कीसवीं पोजीशन पे, इक्कीसवीं पोजीशन है दाएं से, ऐसी कह रहा है क्वेश्चन में। आपने बोला हाँ ऐसे ही कह रहा है। इनके बीच में कोई नंबर, नंबर होगा, ठीक, अंग्रेजी वर्णमाला में, तो टोटल कितने ए से लेके जेड तक कितने वर्ण होते हैं, तो आप कहोगे 26 होते हैं। कितने होते हैं? 26 होते हैं। लेकिन अगर आपको राइट से 21 दिया हुआ है तो आपने ये 21 27 से घटाना है। 27 से 21 घटाओगे तो आप कहोगे छठा ये बाएं से होगा, छठा ये बाएं से होगा। का मतलब ये हो गया छठा बाएं से, छठवां और सोलवां, ये दोनों बाएं से ही है, ये भी बाएं से है और ये भी बाएं से ही है। इनके बीच का जो लेटर है, जो अक्षर है, वो आपको बताना है। तो आपने कुछ नहीं करना, 6 और 16 को जोड़ो, 6 और 16 को जोड़ो और बटे दो कर दो। बीच का बताना है तो बीच का निकालने के लिए बटे दो कर देते हैं। तो 6 और 16 जोड़ा 22 आ गया, 22 का आधा किया तो 11 आ गया और 11वें नंबर पे होता है के। पोजीशन, अल्फाबेट्स का नंबरिंग देख रहे हो कितने सारे सवाल हैं, इसी साल आया हुआ पेपर है और इतने सारे सवाल केवल अल्फाबेट्स बेस्ड हैं। B C D E F one two three four five six, ये नंबरिंग याद कर लेनी है, याद कर लो। चलो आगे बढ़ जाओ, अगला क्वेश्चन देखिए। अगले क्वेश्चन में कह रहा है प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, लिख लेता हूं आपके लिए एल ओ एम और एन एम के पी के आई, और यहां पे बताना है। तो आपने पहले इनकी नंबरिंग की, पहले देखो क्या लॉजिक लग रहा है कि यहां से ये यहां कैसे जा रहा है, वैसा ही लॉजिक यहां से यहां जाने में लगेगा। तो आपने देखा एल होता है 12, एम होता है 15, एम होता है 13, एन होता है 14, 13, 11। आपने देखा कि 12 से 14 हो रहा है तो प्लस 2 हो रहा है, 15 से 13 हो रहा है तो आप कहेंगे माइनस दो हो रहा है, 13 से 11 हो रहा है तो कितना हो रहा है, माइनस दो हो रहा है। पी कितना होता है, 16 होता है, 11 होता है, 9 होता है। आपने क्या किया, आपने कहा प्लस दो करो पहले, प्लस दो किया तो 18 आया, फिर माइनस दो करो तो 9 आया, फिर माइनस दो करो तो 7 आया, 18 आता है आपका R I G. R I G इस तरह से कोई ऑप्शन है तो आप कह देंगे सर ये आंसर हो जाएगा और आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर हो रही है बात। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं और अगला सवाल ये रहा, यदि एक भिन्न के अंश और हर दोनों में से 5 घटाया जाए, 5 घटा दिया जाता है तो भिन्न 1/2 हो जाती है। तो मतलब अगर हमें भिन्न पता होती तो हम दोनों में से 5 घटा लेते। और यदि अंश और हर दोनों में 2 जोड़ा जाए, अंश और हर का मतलब हो गया न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, ठीक है, मतलब किसी फ्रैक्शन के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में से अगर फाइव माइनस किया जाए तो वन बाई टू आता है, और अगर दोनों में दो जोड़ दिया जाए, दो ऐड कर दिया जाए तो टू बाई थ्री आता है। तो आपने क्या करना है, ऑप्शन पे जाना है। आपने देखा फोर्टीन बाई नाइनटीन है, आपने कहा पहले पांच घटाओ दोनों में से, दोनों में से पांच घटा लिया, दोनों में से पांच घटाया, तो जब आपने घटाया तो आपके पास आ गया नौ बटे पांच घटाया, हाँ ठीक है, नौ बटे ये आ गया आपके पास चौदह। तो नौ बटे चौदह जो है वो एक बटे दो तो नहीं होता, तो आपने इसे बाहर कर देना। फिर आप इसमें से घटाओगे दोनों में से पांच, आप कहोगे ये तो जीरो बाई फोर आ गया सर, तो ये भी बाहर हो गया, हमें तो वन बाई टू चाहिए। फिर आपने कहा कि इसमें से दोनों में से पांच घटा लूंगा, मैंने कहा घटाओ, तो आपने कहा यहाँ बारह आ गया, सॉरी यहाँ दस आ गया, और यहाँ आपके पास बारह आ गया, और आपको कितना चाहिए था, एक बटे दो आ रहा है क्या ये? आपने बोला नहीं ये तो पांच बटे छह आ रहा है, मतलब ये ऑप्शन भी बाहर हो गया। अब आपने क्या किया, इसमें से पांच घटाया और इसमें से पांच घटाया, तो आपके पास आ गया सात बटे चौदह, और सात बटे चौदह का मतलब एक बटे दो, मतलब जो लॉजिक, जो पैटर्न, जो इक्वेशन उसने बताई थी उसको ये फॉलो कर रहा है, तो ये ऑप्शन आंसर हो जाएगा, क्योंकि और तीन नहीं कर रहे। दूसरे को भी चेक कर लेते हैं, अगर दोनों में बारह बटे उन्नीस के दोनों अंश और हर में दोनों में दो जोड़ दें तो ये चौदह हो रहा है और ये इक्कीस हो रहा है, मतलब सात दूनी चौदह और सात तिया इक्कीस, तो आपने कहा दो बटा तीन हो जा रहा है, दो बटे तीन हो जा रहा है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन किया जा सकता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक लड़का, पढ़ो क्वेश्चन को, एक लड़का वर्षा के मौसम में स्कूल जाते हुए एक कदम आगे बढ़ता है पर उसे दो कदम पीछे की ओर लेने पड़ते हैं। एक कदम आगे बढ़ रहा है मगर दो कदम पीछे की ओर लेने पड़ते हैं, वह अपने स्कूल कैसे पहुंच सकता है? क्या वो पहुंचेगा ऐसे में? आप बोलोगे नहीं, कैसे पहुंचेगा, एक कदम आगे और दो कदम पीछे, मतलब वो तो पीछे ही जा रहा है, समझ रहे हो? ऐसे में वो कैसे पहुंचेगा? तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है छाता लेकर पहुंचेगा, ये तो लॉजिक गलत हो गया, क्योंकि उसके साथ हो क्या रहा है, ऐसे जा रहा है तो पीछे आ रहा है, ऐसे जा रहा है तो दो कदम पीछे आ रहा है, फिर थोड़ा गया, फिर और पीछे आया, फिर थोड़ा गया, फिर थोड़ा पीछे आया। तो इस तरह के केस में आप क्या कहोगे, साइकिल से पहुंचेगा। हो सकता है कि साइकिल से पहुंचे, मगर ऐसा कुछ यहां नहीं दिया हुआ, इसकी बात नहीं की हुई है, तो साइकिल आंसर देना गलत हो जाएगा। फिर आपने आगे देखा घर की ओर मुंह करके चलने पर, मतलब ये घर है, और ये स्कूल है। हमने कहा कि जब वो मुंह घर की ओर चलेगा एक कदम तो स्कूल की ओर दो कदम जाएगा, एक कदम इधर और दो कदम इधर, फिर एक कदम इधर चलेगा तो दो कदम इधर चलेगा। समझ रहे हो? इस तरह से स्कूल जाना आसान हो जाएगा। अगर वो घर की ओर मुंह कर ले, उसका जो फेस है वो घर की ओर हो जाए, तो वो स्कूल की ओर चलना शुरू कर देगा, क्योंकि वो पीछे दो कदम जा रहा है। ये आपने समझ लेना है, आपका आंसर हो जाएगा। ठीक, चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल ये है, नीचे दी हुई भिन्नों को घटते हुए क्रम में व्यवस्थित कीजिए। जब भी इस तरह से सवाल आए, सवाल आए ये दो बटे तीन, चार बटे पांच, तीन बटे आठ और एक बटे दो, तो हमारी बात मानो यहाँ सब में जीरो लगा दो, सब में ऊपर जीरो लगा लो, डिवाइड करना आसान हो जाएगा। आप बोलेंगे हाँ हो जाएगा। तीन से डिवाइड करो, तीन छके अट्ठारह, पांच से करो पांच अट्ठे चालीस, आठ से करो आठ तिया चौबीस, दो से करो पंचे। अब एक बात बताओ, सबसे छोटी भिन्न कौन सी है? तो आप बोलेंगे ये है तीन बटे आठ घटते हुए क्रम में कह रहा है तो लास्ट में आनी चाहिए, तो ये है लास्ट में, और किसी में क्या लास्ट में है? आपने कहा नहीं है सर, तीन बटे आठ, आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस, हाँ ठीक है, एक बटे दो पचास, ठीक है, आ रही है बात समझ में? क्योंकि अब आपने देखा दूसरे पे कौन सी आएगी, तो आप कहेंगे पांच वाली आएगी, बोले तो एक बटे दो आएगी। फिर तीसरे नंबर पे कौन सी आएगी, तो आप कहेंगे छह आएगा, ये आ गया देखो टू बाई थ्री। फिर एट वाली आएगी फोर बाई फाइव। इस तरह से आप आसानी से घटते हुए क्रम या बढ़ते हुए क्रम में भिन्न को लिख सकते हो। घटता हुआ क्रम बोले तो सबसे छोटी सबसे बाद में लिखनी है और सबसे बड़ी सबसे पहले लिखनी है। इस लॉजिक को आप सही से समझ लोगे। डिसेंडिंग Order की बात कर रहा था। अगला क्वेश्चन देखिए, और शायद ये आज का लास्ट क्वेश्चन होगा, Dice पे रिलेटेड है और Dice में दो तीन कॉन्सेप्ट होते हैं, ये आज आपने यहां समझ लेने हैं कि अगर आपको एक Dice गिवन है वन टू थ्री और उसी Dice की दूसरी पोजीशन भी आपको गिवन है, इसी तरह से यहां लिख लेता हूं टू थ्री फोर, तो सबसे पहले आपने ये देखना है दोनों Dice में कोई दो नंबर कॉमन तो नहीं है, तो आपने कहा हाँ है, टू थ्री टू थ्री दोनों में कॉमन है, तो बचा हुआ जो नंबर होगा वो एक दूसरे के विपरीत होगा, पासे में एक दूसरे के विपरीत होगा, मतलब एक के ऑपोजिट चार हो जाएगा, क्योंकि दो तीन दो तीन दोनों में कॉमन था। ये होता है केस वन। इस तरह से ये एक Dice का क्वेश्चन होता है। दूसरे केस में क्या होगा, अगर Dice में एक Dice ये है और एक Dice ये है, और आपको कह रहा है वन टू थ्री और यहाँ दे रहा है थ्री फोर फाइव। आपने देखना है कोई दो नंबर कॉमन तो नहीं है, तो आपने कहा नहीं सर यहाँ पे कोई दो नंबर कॉमन नहीं है, यहाँ पर केवल और केवल एक नंबर कॉमन है, यहाँ पर केवल और केवल एक नंबर कॉमन है, तो आपने केवल उस नंबर पे फोकस करना है, वो है तीन, और उससे रोटेट करना है। इससे रोटेट करोगे तो आएगा थ्री वन टू। दोनों में या तो क्लॉकवाइज रोटेट करो या एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करो, इसमें भी क्लॉकवाइज ही करो, घड़ी की घूमने की दिशा में करो। तो तीन चार पांच, तीन चार पांच, और आप कहेंगे दो के विपरीत पांच होगा, एक के विपरीत चार होगा, और तीन के विपरीत जो बचा हुआ नंबर है छह वो हो जाएगा। ठीक है, ये दोनों लॉजिक समझ में आ गए। ये हो गया केस वन और ये हो गया केस टू, दोनों लॉजिक हमें समझ में आ गए। अब आपने क्या करना है, यहाँ पे आपसे पूछ रहा है चार के विपरीत क्या है, तो चार को पकड़ा आपने, आपने देखा चार के बगल में तीन और पांच है, तीन और पांच है, तो तीन और पांच कहीं कॉमन हो तो चार के अपोजिट सीधे सीधे एक हो जाएगा, चार के अपोजिट एक हो जाएगा। आपने बोला ये फिर से समझाओ सर, कोई और दूसरा लॉजिक भी दो, तो मैं कह रहा हूं आपने कहा चार यहां पर है, तीन और दो कहीं और कॉमन है, तो आपने कहा हाँ है, तो चार के ऑपोजिट बचा हुआ नंबर एक हो जाएगा। एक ही पेपर में, एक ही पेपर में बहुत सारे अलग अलग Dice से भी आप ये आंसर बता सकते हो। जो सच है वो सच है, कहीं से भी लेके आओ वो सच ही रहेगा, वो बदलेगा नहीं। तो आज के लिए करेंगे इतना ही। अगर आपको हमारा ये जो सीरीज है ये पसंद आ रही है और आप आगे भी इसी तरह से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन जरूर दबा लें, क्योंकि कल भी इसी समय मिलेंगे दोबारा तिबारा और पूरे 45 दिन डेढ़ महीने तक आपका साथ देंगे, ताकि CSAT की टेंशन आपकी नहीं और ना हमारी रहे, क्योंकि हमें तो टेंशन होगी नहीं, क्योंकि CSAT हमारे लिए बाएं हाथ का खेल है, आपका भी बन जाएगा। तो चलिए, thank you very much, have a nice day. पढ़ते रहो, करते रहो।